ना इधर ना उधर, सीधे मुद्दे पर नजर। और क्या है आज की खबर, आप देखना शुरू कर चुके हैं न्यूज़ 18 आपके पुनीत के साथ। तो खबर मिडिल ईस्ट से जुड़ी हुई है और खबर यह है कि नेतन्याहू जब अपने ही अवाम को संबोधित कर रहे थे, जब नेतन्याहू टीवी पर उनका भाषण प्रसारित हो रहा था, जब नेतन्याहू इजरायली जो मारे गए उनको श्रद्धांजलि दे रहे थे, उस वक्त ये कहा गया नेतन्याहू को कि आपको शर्म आनी चाहिए। किसके द्वारा कहा गया? शेम ऑन you के नारे लगे, एक नहीं कई लोगों के द्वारा ये शेम ऑन you के नारे लगाए गए। क्यों लगाए गए इसकी हम बात करेंगे। इसके अलावा गाजा की बात करेंगे जहां पर एक बार फिर से हमला किया गया और स्कूल को टारगेट कर लिया गया। इसके अलावा बात करेंगे ईरान की भी और बात होगी अमेरिका की तरफ से ईरान को दी गई समझाइश की भी। मेरे साथ मौजूद हैं मेरे सहयोगी आनंद, उनके पास चलते हैं और सबसे पहले गाजा के अपडेट की बात करते हैं और उसके बाद हम आएंगे शेम ऑन you के उस बयान पर जो कि नेतन्याहू को कहा गया। लेकिन पहले गाजा की बात। आनंद।
बिल्कुल, गाजा में सबसे बड़ा हमला हुआ है आज और स्कूल पर ही। दरअसल पहले हम लोग को इस बात पे भी इसे करना नोटिस करना चाहिए कि स्कूल को ही क्यों इजराइल टारगेट कर रहा है और अस्पताल को।
हम्म, अस्पतालों को, स्कूलों को, मस्जिद को भी।
हाँ बिल्कुल।
हाँ,
तो पहले हम अब आज का अपडेट बता देते हैं कि आज हुआ क्या है गाजा में।
हम्म,
गाजा में अल अल सती एक शरणार्थी है, उस पर गाजा ने हमला किया है, शरणार्थी सिविल कैंप पर।
शरणार्थी शिविर है, ठीक है, हाँ,
बिल्कुल, उस पर हमला किया है और उस हमले में आ, अस्मा स्कूल है, उस उसमें शरणार्थी लोग रुके हुए थे, उस अस्मा स्कूल पे हमला हुआ है।
हम्म,
उसमें करीब नौ लोगों की मौत हुई है, जिसमें कि तीन पत्रकार थे और करीब आपके
हम्म, हम्म, पत्रकारों की भी मौत हुई है इसमें।
तीन, बिल्कुल तीन पत्रकार थे और आपके छः फिलिस्तीनी थे, तो कुल नौ लोगों की मौत हुई है इसमें।
हाँ, फिलिस्तीनी, हाँ,
और इसमें सबसे बड़ा अपडेट ये है ना कि ये जो मौत हुई है, ये मौत जो ये जो हमला हुआ है इजराइल का, ये हमला पहले से चेतावनी दे करके हमला हुआ है और ये हमला हुआ है नौ पत्रकारों के आतंकियों के साथ देने का।
हाँ, हाँ, हम्म, हम्म, अच्छा, मतलब ये पत्रकारों को टारगेट किया गया?
बिल्कुल नहीं, दरअसल खबर यह है कि हमला इजराइल के इजराइल ने ये जो चेतावनी जारी की थी, ऐलान के बाद ही जस्ट उसने कतर के नौ पत्रकारों को आतंकी के साथ आतंकियों के साथ देने के इल्जाम में ये हमला हुआ है।
हम्म, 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 अच्छा, ये हमला हुआ है कि आतंकियों का साथ दे रहे हैं, आतंकी मतलब hamas के लोग।
hamas के लोग, बिल्कुल। तो उसमें ये तीन पत्रकार जो थे इसमें स्थानीय पत्रकार थे, मतलब कि वो गाजा के ही तीन पत्रकार थे, उसमें वो मारे गए हैं।
हम्म हाँ, वहीं पर रिपोर्टिंग कर रहे थे, वहीं के लोग थे और पत्रकार थे, उनकी मौत इसमें हुई है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म
एक चीज़ और आपको बता दें कि ये एक तरफ हमले लगातार जारी हैं, लेबनान पर हमला बोल रहा है इजराइल, दूसरी तरफ गाजा में भी हमला बोला गया। दरअसल बार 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 ये सवाल उठता है कि इजराइल अस्पतालों को टारगेट क्यों करता है, इजराइल स्कूलों को टारगेट क्यों करता है, इजराइल मस्जिदों को टारगेट क्यों करता है। और ये बार बार एक नैरेटिव जो है वो पहुंचाने की कोशिश की जा रही है कि इजराइल जो है वो ऐसा दुर्दांत है जो कहीं पर भी हमला बोल सकता है, किसी को भी बख्शने के मूड में नहीं है।
हम्म। बिल्कुल, लेकिन ये जो गाजा पे गाजा पे जो हमला कर रहा है स्कूल और अस्पतालों पे, इजराइल पहले से ही चेतावनी दे दे रहा है।
हाँ। हाँ
और ये हमला इसलिए गाजा के अस्पताल और स्कूल पे किया जा रहा है क्योंकि hamas के जो आतंकी है उसको वो उसमें छिपने का एक वो जरिया बना लिए हैं कि
हाँ, इजराइल कहता है, हाँ, पहली बात तो हम आपको बता दें कि hamas जो है वो उस संगठन को इजराइल या अमेरिका जो है वो आतंकी संगठन बताते हैं, इसीलिए हाँ।
इजराइल का ये हाँ। बिल्कुल आतंकी संगठन बताते हैं। और दरअसल ये जो हमला गाज जैसे भी अस्पताल में हमला करता है या फिर स्कूल पे हमला करता है, वहाँ वो पहले ही चेतावनी जारी कर देता है इजराइल की, भाई आप लोग यहाँ से खाली कर दीजिए, आम लोगों के लिए जो आम फिलिस्तीनी है वहाँ पर।
हम्म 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 हम्म
और जिसके घर, अच्छा वो जो कैंप पे हमला हो रहा है, स्कूल को ही कैंप बना दिया गया है।
हम्म तो ये कुल मिलाकर कि इजराइल की तरफ से ये एक तो नैरेटिव ये सेट किया जा रहा है कि आम लोगों को निशाना बनाया जा रहा है इजराइल की तरफ से और आम लोगों को बख्शा नहीं जा रहा है। लेकिन इजराइल की तरफ से भी एक मैसेज इसके जरिए देने की कोशिश हो रही है कि इन आम लोगों को ढाल बनाकर इस्तेमाल कर रहा है कौन? hamas इस्तेमाल कर रहा है। लेबनान में जो hezbollah है वो इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि दक्षिणी लेबनान में भी लगातार अटैक हो रहे हैं, वहां से भी hezbollah लगातार जवाबी कार्रवाई कर रहा है। और अब सबसे बड़ी बात तो आनंद ये है कि अब रिहायशी इलाकों को टारगेट किया जाने लगा है, वो भी इजराइल के, लेबनान की तरफ से जो हमला हुआ वो इजराइल के रिहायशी इलाकों को टारगेट किया गया।
हम्म। इजराइल के, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। टारगेट किया गया है, उसमें भी बहुत सारे इजरायलियों को नुकसान सहना पड़ा है।
हम्म
लेकिन हम लोग गाजा का इसलिए बात करेंगे कि वो जो अस्पताल और उसमें क्या बोलते हैं स्कूल है, इसको आज इसलिए मैं फोकस पे रख रहा हूँ क्योंकि उसमें जो मरे हैं ना सात छः फ़िलिस्तीनी, वो आम नागरिक थे।
हम्म हम्म
वो अच्छा, उनके पहले से ही घर और बिखर चुके हैं, घर से जुदा हो चुके हैं। स, हाँ, और उस पे दूसरी जगह अब वो गए हैं वहाँ पर कैंप के लिए, मतलब कि एक अपने उस छावनी में वहाँ पर भी हमला हुआ है, तो वो एकदम दर दर भटक रहे हैं कि अब करना क्या है मुझे, किधर भागे, लेबनान भागे कि इधर भागे, सभी जगह स...
शरणार्थी शिविर है तो फिर आप समझ सकते हैं कि वहां पर कैसे क्या हालात होंगे। हम्म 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 सीरिया जाएं, कैसे जाएं, कहाँ जाएं, मतलब एक आम व्यक्ति के लिए, आम नागरिक के अगर लिहाज से सोचा जाए तो उसके सामने कितनी मुश्किलें, कितनी परेशानियां अपने परिवार को लेकर।
हम्म।
एक आम व्यक्ति जो सबसे पहले अपने परिवार की फिक्र करता है उसके सामने क्या गुजरती होगी जब ऐसे हालातों का उसे सामना करना पड़ता होगा।
हम्म।
छोटे छोटे बच्चे और कई बार हमले में जो जख्मी हो जा रहे हैं, अस्पतालों के चक्कर काट रहे हैं, तो उनके सामने बड़ी दिक्कत, बड़ी मुसीबत, और ऐसा लगता होगा कि किस दुनिया में, किस जगह पर हम रह रहे हैं जहां पर इंसान इंसान के खून का प्यासा हो चला है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन इस बीच एक खबर और आई, और वो आई कतर से कि कतर कोशिश कर रहा है कि थोड़े समय के लिए ही वो युद्ध विराम या जिसे कहते हैं सीज फायर हो जाए,
बिल्कुल, वो तो प्रयास कर रहा है कि सीज़ फायर कुछ समय के लिए हो जाए, इसलिए हो जाए कि जो ये परिस्थितियां बन रही हैं।
कुछ समय के लिए हो जाए। हम्म।
अब जैसे ईरान ने देखिए साफ साफ बोल दिया है कि जो इज, इजराइल का जो हमला था उसको बढ़ा चढ़ा करके ना बताए। ये सुप्रीम जो लीडर हैं आयतुल्लाह खमनेई, उन्होंने उन्होंने साफ बोल दिया है कि जो इजराइल का हमला था उसको बढ़ा चढ़ा करके नेतन्याहू ना बताए, क्योंकि ईरान उतना भी कमज़ोर नहीं है।
हम्म। हम्म। अली खामनेई, हाँ। हम्म। हम्म।
ईरान को समझने के लिए उनको ईरान को उनको समझना चाहिए कि ईरान कितना अभी ताकतवर बन चुका है।
हम्म। और ईरान समझाएगा कि उसके युवाओं की ताकत क्या है। लेकिन इस बीच आपको एक बात बताएं कि ये बड़ा चढ़ाकर जो हमला हुआ उसकी बात एक तरफ हो रही है, दूसरी तरफ कच्चे तेल के दाम जो हैं वो गिर गए और ये बड़ा दिलचस्प है।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल। अच्छा, कच्चे दाम, कच्चे तेल के दाम बढ़ जाने चाहिए, लेकिन इजराइल के हमले के बाद ये गिर गए।
बढ़ जाने चाहिए थे कायदे से तो, क्योंकि हमला हुआ ईरान पर। क्यों गिर गए?
असल में दरअसल में एक अक्टूबर को जो ईरान ने हमला किया था इजराइल पर, तो उसको देखते हुए इजराइल पलटवार करेगा, उसको देखते हुए पहले से ही दाम को बढ़ा दिया गया था।
हम्म हम्म। मतलब मार्केट ने एक हाँ, एज्यूम कर लिया
हाँ, क्यों बढ़ा दिया गया था? क्योंकि बिल्कुल, क्यों बढ़ा दिया गया था? क्योंकि लोगों को मतलब लग रहा था, मार्केट को लग रहा था कि इजराइल जो हमला करेगा वो तेल के भंडार पर करेगा, पर परमाणु केंद्र संयंत्र जहाँ पर उनकी तैयारियां हो रही हैं, परमाणु न्यूक्लियर पावर,
कि आगे पलटवार होगा। हाँ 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 हाँ, लेकिन उसके ऊपर हमला नहीं हुआ।
बिल्कुल उस पर हमला नहीं हुआ, तब जा कर के अब उस तेल के दाम को गिर वापस, बिल्कुल वहाँ पर,
हम्म। वापस जो पहले थे वो वापस आ गए हैं। मतलब ये आप समझिए कि तेल के दाम इस गुंजाइश की ऐसा होगा उसके तहत मार्केट पहले से ही चढ़ गए थे, अब वापस हमला होने के बाद वापस नीचे आ गए। तो एक खबर तो ये, दूसरी खबर ये है कि कतर कोशिश कर रहा है कि युद्ध विराम हो जाए।
बिल्कुल।
लेकिन तीसरी खबर एक और है और वो है इजरायली डिफेंस सिस्टम से जुड़ी हुई। क्या खबर है इसको हम आनंद से समझते हैं कि क्यों कुछ नया लेजर हाँ
बिल्कुल। बिल्कुल, असल में इजराइल ने 500 मिलियन डॉलर डॉलर की बड़ी डिफेंस डील की है।
अमेरिका से।
हाँ, ये ये तो अभी इसको पब्लिकली नहीं किया गया है, लेकिन इसके तहत इजराइल को laser guided air defence system मिलेगा और ये एक साल के अंदर में मिल जाएगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
अच्छा, ये काम क्या करेगा?
अच्छा। हाँ।
जब ये इजराइल हम ईरान जब इजराइल पर हमला करेगा मिसाइलों से, बैलिस्टिक मिसाइलों से, तो उसको रोकने के लिए लेजर गाइडेंस का इस्तेमाल किया जाएगा और वो उसको वहीं पर ही मार गिराएगा मिसाइल को।
हाँ। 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 लेज़र गाइडेड, हाँ। ये देखिए, ये इम्पोर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि अभी एक खबर सामने आई थी कि hezbollah और ईरान इस बात की कोशिश में हैं और इस बात की तैयारी में लगे हैं कि इजराइल के ऊपर हमला जब किया जाए तो एक साथ हजारों मिसाइलों को दाग दिया जाए ताकि उसका डेविड स्लिंग सिस्टम या फिर आयरन डोम जो है वो उसका उस उस हमले को रोकने में नाकाम साबित हो। क्योंकि देखिए सीधा एक हिसाब है कि डेविड स्लिंग या आयरन डोम जो है उसमें मिसाइलें लगती हैं उस सिस्टम के ज़रिए, और वहाँ से अगर कोई मिसाइल छूटी तो उस मिसाइल को मार गिराने के लिए यहाँ से भी एक रॉकेट या मिसाइल छोड़नी पड़ती है और उसको हवा में मार गिराया जाता है।
बिल्कुल।
लेकिन ये जो है वो बड़ा खर्चीला है और आपके पास भी उतनी मिसाइलें होनी ज़रूरी हैं। और अब ये एक नई चीज़ निकलकर जो सामने आई है, ये लेज़र गाइडेड जो आनंद बता रहे हैं, ये इसलिए इस लिहाज से भी ठीक है कि आपको ज़्यादा जो है आपको मिसाइलें हैं इतनी सारी इकट्ठी नहीं करनी होंगी, और सबसे बड़ी बात कि इतना बड़ा भंडार कैसे करेंगे, तो इस इसको देखते हुए।
बिल्कुल। बिल्कुल। दूसरा, गाजा से एक और अपडेट आ रहा है, वहाँ पर मौजूदा हेल्थ जो ऑफिसर हैं उनका बयान आया है, मैं उनको कोट करता हूँ।
हम्म हम्म
उन्होंने बोला कि पिछले साल अक्टूबर में गाजा पट्टी में जारी इजराइल हमलों में मरने वालों की फ़िलिस्तीनियों की संख्या उन्होंने बताया है कि टोटल बयालीस हज़ार नौ सौ चौबीस फ़िलिस्तीनियों की मौत हुई है।
हम्म ठीक है।
ये जो आंकड़ा है बहुत बड़ा आंकड़ा है, करीब एक साल के अंदर में इतनी लोगों की मौत हुई है।
हाँ। हम्म
तो एक तो ये हो गया। अब हम लोग चलते हैं दूसरे मुद्दे पर, जो दूसरा पॉइंट है हम लोगों का।
हम्म
दूसरा पॉइंट ये है कि इजराइल जो है साउथ लेबनान में, साउथ लेबनान में बहुत बड़ा हमला किया है, जिसमें कई घरों को उड़ा दिया है और करीब, बिल्कुल करीब हजार से लाखों लोग बेघर हो गए हैं और विस्थापित हो गए हैं।
हम्म हम्म वही रिहायशी इलाके की बात है। हाँ। हम्म
विस्थापित मतलब जिनके घर बिल्कुल सब कुछ तबाह हो गया, बेघर हो गए हैं, ना खाने के लिए ना रहने के लिए जगह बचे, उसको हम लोग विस्थापित शब्द दिया दिया गया है।
सब कुछ तबाह हो गया उनका। हाँ। हम्म हम्म
तो वो लोग विस्थापित हो गए हैं। तो इस विस्थापित होने के बाद से अब लेबनान में तो इधर हमला हो रहा है, उधर गाजा में हमला हो रहा है, लेकिन hezbollah भी लेबनान से इजराइल पर हमला कर रहा है।
हम्म हम्म इजराइल पर हमले कर रहा है।
आज भी इजराइल ने हमला किया, इजराइल पर हमला किया है hezbollah ने।
हाँ, और वो रिहायशी इलाकों को टारगेट किया गया।
बिल्कुल बिल्कुल
एक देखिए, एक बड़ी बात यह है, और इसके अलावा जब बयालीस हज़ार फ़िलिस्तीनियों के मारे जाने की बात होती है, जिसमें जाहिर सी बात है कि hamas के कमांडर्स भी हैं और hamas के लोग भी हैं, hamas के लड़ाके भी हैं, लेकिन एक चीज़ आपको और बताते हैं। आज जब रविवार के दिन जब बेंजामिन नेतन्याहू जो हैं वो टीवी पर और सार्वजनिक रूप से संबोधित कर रहे थे और श्रद्धांजलि देने के लिए दरअसल ये कार्यक्रम रखा गया था, क्योंकि एक साल हो गया और इसमें कई इजरायलियों की भी मौत हुई है और उन इजरायलियों को श्रद्धांजलि देने के लिए कार्यक्रम रखा गया था। लेकिन इसमें बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ लगे हैं नारे, और नारे लगाए गए शेम ऑन you के। किसके द्वारा लगाए गए ये आनंद से समझते हैं कि किसके द्वारा और क्यों लगाए गए।
बिल्कुल ये ज, बिल्कुल देखिए, ये जो बेंजामिन नेतन्याहू संबोधित कर रहे थे इस दौरान, मतलब लाइव प्रसारण चल रहा था, इसी दौरान कुछ लोग, और ये कुछ लोग उन्हीं के लोग हैं, मतलब इजरायली है और नेतन्याहू, हाँ बिल्कुल उनके खिलाफ काफ़ी दिनों से ही विरोध प्रदर्शन चल रहा है, क्योंकि जंग एक साल से चल रहे हैं और लगातार लोग मर रहे हैं, इजराइल में भी लगातार लोग मर रहे हैं।
हम्म हम्म मतलब इजरायली हैं। हाँ हम्म हम्म
तो ये जो लोग प्रताड़ित प्रताड़ित लोग हैं, मतलब कि जो जिनके लोग मर चुके हैं, अपने मारे गए हैं और जिनके अपने बंधक बंधक कौन है?
जिनके अपने मारे गए या जिनके अपने बंधक हैं hamas के कब्जे में, हाँ कब्जे में, ठीक है, हाँ।
जो hamas के कब्जे में है। तो वो लोगों वो लोग लाइव प्रसारण के दौरान बेंजामिन नेतन्याहू का विरोध किया है और उन्होंने बोला है कि shame on you.
हाँ। शेम ऑन you, हाँ
और शेम ऑन you का मतलब क्या है, प्लीज़ आप बताइए।
हम्म। शेम ऑन you का मतलब आपको शर्म आनी चाहिए। अब शर्म आनी चाहिए तो शर्म क्यों आनी चाहिए ये भी आप समझ लीजिए। ये वॉर चल रहा है और वॉर में कहीं कमजोरी है, बात ये नहीं है। बात ये है कि जब hamas के लड़ाके दाखिल हुए थे, गाजा से इजराइल में दाखिल हुए थे, तो ये लूप होल किसका, ये गलती किसकी? ये बेंजामिन नेतन्याहू की गलती बताई जा रही है वहां के लोगों के द्वारा कि ये सारी गलती आपकी है और इसकी वजह से ये नौबत आई कि हमारे लोग मारे जा रहे हैं। तो वॉर में जो सिचुएशन बन रही है उसके लिए बेंजामिन नेतन्याहू की का विरोध नहीं किया जा रहा है, लेकिन उनको ये बताया जा रहा है कि जो हालात बने ये आपकी लापरवाही की वजह से बने, आपकी वजह से लोगों की जान गई और इसलिए इजराइल के लोग ही अपने ही प्रधानमंत्री के खिलाफ शेम ऑन you, यानी कि आपको शर्म आनी चाहिए, ये कहते नजर आ रहे।
और इसके पहले भी लाखों लोग सड़कों पर उतर गए थे बीते कुछ दिन पहले।
हाँ, लेकिन ये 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 बात वही है कि आपकी वजह से ऐसा हुआ, इस वजह से।
ये जब बिल्कुल आपके वजह से, और उसमें जो बंधक मारे गए थे, उसमें बंधक मार दिए गए थे hamas.
हाँ, बंधक मार दिए गए थे, बिल्कुल सही बात।
उस सुरंग का भी वीडियो वायरल हुआ था।
हाँ हाँ, आईडीएफ की तरफ से जारी किया गया था
उस सुरंग में उसके बाद आईडीएफ ने उस पर कर, वो क्या बोलते हैं कि पलटवार भी किया था, जिसमें आईडीएफ ने पूरा वीडियो वायरल भी किया कि यहाँ पर लोगों को
और आईडीएफ ने ही ये, ये जानकारी भी आई थी कि आईडीएफ ने वहीं से पता लगाया था कि याह्या सिनवार जब वो इजरायली बंधकों के करीब पहुंचने वाले थे उनको छुड़ाने के लिए, तो याह्या सिनवार वहीं पर मौजूद था और उसी ने वहीं से कुछ चीज़ें पता चली थी, क्लू वहीं से मिले थे और इसलिए याह्या सिनवार को फिर बाद में पकड़कर hamas के चीफ को ढेर कर दिया गया।
बिल्कुल
इजराइल की तरफ से यह दावा किया गया। इसके अलावा
बिल्कुल। लेकिन बेंजन बेंजामिन नेतन्याहू जो हैं वो अपनों लोग अपने लोगों के लिए लड़ रहे हैं, पलटवार भी कर रहे हैं, इसके बावजूद उनको अपने लोगों का ही सामना करना पड़ा है, अपने लोगों के प्रदर्शन का, अपने लोगों का विरोध का, लोगों का बिल्कुल।
हम्म अपने अपने लोगों के विरोध को भी झेलना पड़ रहा है, ठीक है।
और ये जो लाख ये जो लाखों लोगों की जो प्रोटेस्ट थी बीते कुछ दिन पहले जो वायरल भी हुआ था, वो एक ब्रिज पर लोग, वो तस्वीर भी सामने आई थी।
हम्म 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 हाँ बिल्कुल, वो तस्वीरें भी सामने आई थी। एक चीज़ और, एक चीज़ इसमें और, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा ना हो जाए, एक चीज़ और आपको बता दें कि ईरान के सुप्रीम लीडर जो हैं आयतुल्लाह अली खामनेई, उनसे जुड़ी हुई दो खबरें आ रही हैं। एक तो ये कि उनकी तबीयत नासाज है और माना यह जा रहा है कि उनके बेटे को उत्तराधिकारी बनाया जा सकता है, और दूसरी तरफ उनके एक्स पर बनाए हुए अकाउंट के बारे में खबर है।
बिल्कुल।
क्या खबर है?
एक्स असल में दो दिन पहले आ, जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं उन्होंने एक एक्स पर अपना प्रोफाइल बनाया था, जिसको जो एक्स के मालिक हैं एलन मस्क, उन्हें ये चीज़ मतलब बहुत ही मतलब क्या ख़राब लगा कि क्या लगा, उन्हें उस अकाउंट पर उनके
हाँ हाँ हम्म एलन मस्क, हाँ, मैंने सुना कि केवल दो ही पोस्ट किए थे उन्होंने।
दो ही पोस्ट किए थे और दोनों पोस्ट किसके, युद्ध के संबंधित थे, युद्ध के संबंधित में ही दोनों पोस्ट थे और उनके अकाउंट को अब बंद कर दिया गया है।
हम्म हम्म
किसकी तरफ से?
बंद कर दिया एलन मस्क।
एलन मस्क की तरफ से, मतलब कि एक्स के तरफ से खुद ही बंद कर दिया गया है।
ठीक है।
ये बहुत मतलब कि एक तरीके से एक तरीके से पूरे ईरान की जो है कि उसको
हम्म। लेकिन वो एक पॉलिसी पॉलिसी के तहत होता भी है। दरअसल सोशल मीडिया पर अगर आप ऐसा कुछ लिखते हैं तो इस प्रकार का ऐसी खबरें भी आती हैं कि अगर किसी ने कुछ लिखा तो या तो उस अकाउंट को सस्पेंड कर दिया जाता है या उसे उस टर्मिनेट उस अकाउंट को कर दिया जाता है। इसके बारे में और चीज़ें निकल कर सामने आएंगी। बहरहाल अगर और कुछ पॉइंट्स हैं तो हम
बिल्कुल ये ये जो जितने भी हम लोग मुद्दों पर फोकस किए हैं, बिंदु किए हैं, ये अभी तक के अपडेट हैं।
हम्म हम्म
और मैं आज बता देता हूं अभी कि आज कितने दिन हुए हैं इजराइल और hamas युद्ध जो चल रहे हैं, टोटल आज तीन सौ सत्तासी दिन हो चुके हैं।
हम्म हम्म
ये लड़ाई शुरू हुई थी सात अक्टूबर 2023 को।
हम्म।
तो ये जो तीन सौ सत्तासी दिन है, ये इजराइल, hamas, लेबनान सब के लिए भारी रहा।
देखिए एक हाँ।
आने वाले दिन क्या अब सीज फायर होता है, कतर का है, बहुत सारे देश चाह रहे हैं कि सीज फायर हो जाए और ये जो युद्ध है समाप्त हो जाए।
हम्म कोशिश। हाँ। हाँ, सबसे बड़ी बात कि ईरान की तरफ से भी ईरान की तरफ से भी ये कहा गया कि हमारे पास ताकत तो है पलटवार करने की। अमेरिका की तरफ से भी कहा गया, आ, लेकिन ईरान की तरफ से ये कहा गया कि गाज़ा और लेबनान में शांति होनी चाहिए, ये पलटवार करने से ज़्यादा ज़रूरी है। ये ईरान कहता है, अमेरिका भी कहता है कि हम शांति के लिए बातचीत कर रहे हैं तो ये होना चाहिए। कतर भी कोशिश कर रहा है और ख़बर तो ये भी है कि वहाँ पर कतर में ही जो इजराइल की जो खुफिया एजेंसी है मोसाद, उसके लोग भी मौजूद हैं और भी लोग मौजूद हैं वहाँ पर, इसको लेकर बातचीत भी चल रही है। ये भी माना जा रहा है कि एक नया डिफेंस सिस्टम जो है वो इसराइल ख़रीदने की तैयारी में है। बहुत बड़ा बजट इसराइल का होता है अपने सुरक्षा उपकरणों की ख़रीद के लिए। तो ये कुछ अपडेट हैं। आने वाले दिनों में क्या होता है ये आगे देखने को मिलेगा, क्या सीज़ फायर होगा, क्या बदला पूरा हो गया। लेकिन एक चीज़ और है और वो है विश्व युद्ध से जुड़ी हुई खबर। इसको लेकर तमाम भविष्यवाणियां की की गई हैं, चाहे बाबा वेंगा की बात हो या नास्त्रेदमस की बात हो। इस पर एक अलग वीडियो हम बनाएंगे और उस पर हम चर्चा भी करेंगे। लेकिन उसमें ये ज़रूर बताया गया है कि कहीं ना कहीं इसकी शुरुआत जो है वो यहीं से हो गई, यानी कि मिडिल ईस्ट से आ, होती हुई नज़र आती है। लेकिन क्या ये वाकई में सच है, इसका वीडियो हम बनाएंगे आने वाले दिनों में, आप ज़रूर देखिएगा। लेकिन फ़िलहाल आज की चर्चा में यहीं तक चर्चा करेंगे और हम दोनों को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद, नमस्कार।
बिल्कुल, धन्यवाद, नमस्कार।